Mocked का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Mocked का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे मॉक किया गया हो या जो मॉक किया गया हो उसे हम एडजेक्टिव के रूप में Mocked कहते हैं। इसके अलावा Mocked जो है वो मॉक का पास्ट टेंस और पास्ट पार्टिसिपल भी होता है, यानी कि मॉक की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Mocked. और मॉक का अर्थ होता है नकल उतारना, चिढ़ाना, हंसी उड़ाना, मजाक करना, धोखा देना या मुंह बनाना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उन्होंने उसके उच्चारण का मजाक उड़ाया तो आप कहेंगे they mocked at her pronunciation, they mocked at her pronunciation. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसने अपनी मुस्कान से उसका मजाक उड़ाया तो आप कहेंगे she mocked him with her smile, she mocked him with her smile. या अगर आप ये कहना चाहें कि उन्होंने अंधे आदमी का मजाक उड़ाया तो आप कहेंगे they mocked the blind man, they mocked the blind man.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।